नमस्कार दोस्तों आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है देखिए आज का जो वीडियो है वो CCM टेबलेट के उपर है और ये मोनो देखिए कि इस टेबलेट को लेने के बाद किस तरह से व्यक्ति की प्रकरती होती है वो साइथ होता है बिल्कुल आकाश की त के साथ विटामिन D3 और फोलीकिस्टी होता है देखिए हडियों को मजबूत करने में केलशियम का बहुत जवरजस्त योगदान है और उसमें आई कमजोरी जैसे हडियों में इदी कमजोरी आ जाए जैसे बुड़ापा इदी व्यक्ति का आता है तो हडिया निसंदे कमजो कर सकते हैं देखिए इसमें विटामिन D3 है एक्चल में विटामिन D3 जो होता है वो सूरी के प्रकास में मिलता है और जब हमारा शरीर शरीरी क्रियाएं करता है जैसे exercise वगएर हम करते हैं तो generate होता है विटामिन D3 जो कि हमारे शरीर में होता है लेकिन उसकी जब कमी होती ह तो हमें परिशानी होती है और उस परिशानी को दूर करने के लिए CCM टेबलेट में विटामिन D3 को डाला गया है देखिए यह दवाई जो है वो भोजन से अधिक मात्रा में केल्सियम और शोशित करने में मदद करता है जैसे भोजन में जो भी हम चीज खाते हैं उसमें केल्सियम होता है माना की केल्सियम होता है होता ही है तो उसको जो भोजन से केल्सियम को निकाल के और शरीर के विविन नंगों में पहुचाने में सायक होता है यह टेबलेट केल्सियम सिटरेट जिसमें की है CCM टेबलेट में आप देखिए इसमें folic acid भी होता है folic acid का काम जो है वो blood का formation यानि खून बनेने में मदद करता है folic acid इसके कारण जो oxygen का परिवहन है वो आसान हो जाता है और oxygen का परिवहन के साथ साथ गर्बावस्ता में जो शिशू पल रहा होता है उसके मस्तिक्ष और उसकी रीड की हड़ के विकास में इस folic acid का बड़ा योगदान होता है तो calcium, vitamin D3 और folic acid से युक्त Glexo company का CCM tablet हम सभी के लिए काफी कारगर है देखिए यदि आपके खून में calcium का उच अस्तर हो जाए तो वो भी एक समस्या होती है इसलिए कभी भी calcium की अधिक्ता यदि आपके शरीर में है और पत्री वगरा की यदि कोई शिकायत है या कोई medical ऐसी चिकित्सा चल रही है या कोई medical समस्या चल रही है तो उस स्थिति में आपको doctor की सला के बाद ही इस tablet का जो है वो seven करना चाहिए अच्छा इस गोली में इस डबी में 40 गोलियां आती है और ये 40 ही गोलियां 545 रुपे की याने costly तो है लेकिन गोलियों का असर इतना शांदार है कि आप कीमत को भूल जाएंगे तो देखिए जो tablet है उसको नाष्टे के बाद साबूत निकलने का होता है याने उसको तोड़ना नहीं है उसको चूसना नहीं है नहीं तो उसका असर जो है वो कम हो जाता है देखिए बेहतर होगा कि tablet को आप एक ही समय पर लें यदि सवेरे नास्ते के बाद आप इस tablet को लेते हैं तो अगले दिन भी उसी समय पर लें माल लिजिए कि आप गोली भूल गये किसी दिन लेना तो ऐसा नहीं है कि अगले दिन एक की बजाए दो गोली ले लें वो गलत तरीका अपने आप ठीक हो जाता है बावजूद इसके भी यदि ठीक न हो तो डाक्टर की सलाह लीजिए और डाक्टर को अपनी परेशानिया और अपनी जो इस्थिती है उससे आउगत कराईए ताकि डाक्टर जो है अच्छे से समझ कर आप इस गोली को या तो आगे या फिर दूसरी कोई दवाईया लिखेगा आप देखिए इसकी लत नहीं लगती ऐसा नहीं है कि आपने एक डिब्बी पूरी खाली कर दी 40 दिन के अंदर तो अगली बार फिर आपकी इच्छा होगी कि नहीं और ले लेते हैं ऐसी कोई समस्य है इसमें नहीं है जब आप मेडिकल हिस्ट्री वेक्ति के अलग-अलग होती है और उस तरह संबंदी कुछ समस्या होती है तो ये CCM टेबलेट के उपर एक छोटा सा वीडियो था उमीद है कि 545 रुपे की ये डब्बी जो की है महंगी तो है लेकिन इसके गुन बड़े लाबकारी है 40 गोलियों वाली ये डब्बी आप इसको देख सकते हैं पसंद आया होगा आज का वीडियो तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार